अगर आपको Scoliosis है और आपकी उम्र 9 साल से कम है, या अगर आपके डॉक्टर ने बोला है कि आपकी फ्यूजन सर्जरी हम अभी नहीं कर सकते, तो उस सिचुएशन में Growing Rod Technique एक बहुत अच्छा टेक्निक है। Growing Rod Technique में इस तरह से अगर आपकी स्पाइन Scoliosis में टेढ़ी है तो Growing Rod Technique में हम सिर्फ दो छोटे छोटे इंसीजन देते हैं, एक ऊपर यहाँ एक नीचे यहाँ, और उसी के थ्रू इस तरह से एक रॉड फिक्स कर देते हैं। अब जब हम उस रॉड को फिक्स कर देते हैं तो उसको सिर्फ ऊपर और नीचे से हमने एंकर किया होता है। तो एक तो रॉड की वजह से कमर सीधी हो जाती है, जिससे बच्चे का कर्वेचर सीधा हो जाता है, और क्योंकि रॉड दो ही जगह पे फिक्स है तो स्पाइन को ग्रो होने के लिए जगह मिल जाती है। अब स्पाइन धीरे धीरे ग्रो होती है और रॉड बीच में रहती है तो स्पाइन सीधी ग्रो करती है, तो इससे बच्चे की हाइट भी बढ़ती रहती है। Growing Rod Technique की जो रॉड होती है उसके में भी बीच में एक स्पेशल तरह का एक इक्विपमेंट लगा होता है, जिसको हम हर छः महीने बाद बच्चे को बुलाते हैं और एक छोटे से प्रोसीजर से उसको वहाँ से लंबा कर देते हैं। तो इसकी लेंथ भी बढ़ती जाती है रॉड की, स्क्रूज से इसको फिक्स रखते हैं तो वो सॉलिडली स्पाइन को सपोर्ट भी करके रखता है, और इसी तरह से रॉड रो ग्रो होती रहती है और बच्चे की हाइट सीधी बढ़ती रहती है। आजकल एक स्पेशल तरह की रॉड आती है जिसे मैग्नेटिक ग्रोइंग रॉड कहते हैं। उसमें हर छः महीने बाद बच्चे का जो हम जो प्रोसीजर करते हैं उसको हम ओपीडी में आउट पेशेंट प्रोसीजर भी कर सकते हैं। उसमें कोई बार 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 इंसीजन देने की, ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती। हमारे पास एक मेटल का एक पीस जैसा होता है जिसको हम स्पाइन के ऊपर रखते हैं, उसको रखने से ही जो रॉड है वो ग्रो कर जाती है या लंबी हो जाती है और बच्चे की हाइट और बढ़ती जाती है और कोई फ्यूजन की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। अल्टीमेटली जब Growing Rod Technique से बच्चे की हाइट मैक्सिमम पहुंच गई होती है और वो स्टेज आ जाती है कि जब बच्चे की हम फ्यूजन सर्जरी या फाइनल Scoliosis सर्जरी कर सकते हैं, तब उस सिचुएशन में हम फाइनल सर्जरी कर देते हैं और उससे फिर बच्चे का बच्चे की जो स्पाइन का कर्वेचर होता है वो नॉर्मल रहता है और आगे की लाइफ कोई भी पेन फ्री या फिर किसी भी ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती। Thank you. अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।